नमस्ते आप सभी को स्वागात है आमरी चैनल जीद की पाड़ साला में आज से हम लोग डिसकास करेंगे क्लास 10 का इलेक्टिव जेग्राफी चैप्टर 6 रिजनल जेग्राफी आफ इंडिया तो चलिए बिने केसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं 6.01 इंडिया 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 और इंडिया, एसिया कॉंटिनेंट का एक बड़ा डेमोक्राटिक नेशन है, दा कांट्री इस फूल अफ डाइवर्सिटीज और यहां पर बहुत सारे डाइवर्सिटीज देखने को मिलेंगे, और यहां पर जो डाइवर्सिटीज देखने को मिलता है, इसका रीजन क्लाइमेट, फिजिकल इंबाइरोमेंट, साथी सोचियो एकनोमिक कॉंडिशन भी है, एक तरफ स्नो काबड याने की स्नो से ढखा हुआ जगा भी आपको देखने मिलेगा, वहीं दूसरे तरफ ऐसा जगा भी बहुत सारा है, यहां पर जो की ड्राइवर्सिटीज आपको देखने को मिला, वो कहां पर देखने को मिलेगा, हमरे देश इंडिया में, एक तरफ आपको ज़्यादा बारिस के चलते, यहां पर सुखा भी पड़ जाता है, तो यह क्या है, बीवर्ना था, इसे कहते हैं, डाइवर्सिटीज, देर आपको बड़े बड़े पेड दिखने को मिलेंगे, जिसके बड़े बड़े लीफ, बड़े बड़े पत्ते रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ अगर हम लोग बात करेंगे, तो कहीं कहीं पे आपको छोटे छोटे पेड भी देखने को मिलते हैं, अगर आप लोग लाइंग एरिया तक जाएंगे, तो इस एरिया पे आपको अलग अलग प्रकार के पेड़ पोदे, साथ ही अलग अलग प्रकार का क्लाइमेट देखने को मिलेगा, और जो इंडिया का जमीन हैं, इसमें भी आपको अलग अलग तरीका के लैंड फर्म देखने को मिलेंगे, कहीं पे mountains है, कहीं पे hills, कहीं पे platews, कहीं पे plains और कहीं पे flat plains सामिले Such physical diversities have also brought about socio-economic diversities in the country और जैसे कि हम लोग ने पढ़ा अभी-अभी कि इंडिया में बहुत तरह के landforms आपको देखने को मिलेंगे बहुत तरह का climate आपको देखने को मिलेगा जिसके चलते यहां का socio-economic development भी एकी तरह का नहीं है कहीं कहीं पे development ज्यादा है, तो कहीं कहीं पे कम है As against the backward tribal societies, there are also some modern urban societies in certain areas कहीं पे backward tribal societies है, तो कहीं कहीं पे modern urban societies भी इंडिया में देखने को मिलती है The country is the home of many human groups having their different languages, religions, customs and traditions, dress and food habits और इंडिया एक ऐसा देशे जहां पे आपको अलग-अलग human group देखने को मिलेंगे जिसके language अलग-अलग होंगे, अगर एक दो किलोमेटर के बाद ले लेंगे तो वहाँ पर भी हम लोगों ऐसे लोग मिलते जो अपना भासा जो है अलग-अलग प्राकार के बोलते हैं Religion उनका अलग होगा, custom, tradition, dress या फिर food habits भी लोगों का अलग-अलग है तो इंडिया के ऐसा देशे, जिसमें बहुत सारे बिविन्नता के लोग रहते हैं और इंडिया का मुख्य करेक्टरिस्टिक क्या है? डाइवर्सिटिज, unity in diversity आप लोगने सुना ही होगा, यहाँ पर एकता भी है लेकिन बिविन्नता भी है लोगों का language अलग हो सकता है, religion अलग है, उनका जो रहन सेहन करने का तरीका है, tradition, custom, food, habit अलग है लेकिन उन लोगों में क्या है? एक एकता भी है जो की बहुत पहले से चलते आ रहा है लोग, continued, strong cultural base, similar physical condition, shaped by monsoon climate and modern transport and communication, trade and commerce, along with unified administration, grown in recent years, have all contributed to a sense of unity among all the Indians तो बोट सालों से जो एक cultural base यहाँ पर है, जिसमें similar physical condition, जो की monsoon season में आता है, whole India, modern transport and communication system जो धिरे धिरे से बढ़ रहा है trade and commerce, जो इंडिया का भी किसी दूसरे देश के साथ में, या फिर इंडिया जो इस्टेट, trade and commerce है, जो भी मतलब recent period में develop हुआ है, इसके चलते भी एक sense of unity among Indians हमें देखने को मिलती है location and size, इंडिया is situated in the southern part of the world's largest continent of Asia, तो इंडिया, Asia का southern part में इस्थी थे, in its north there are the Himalayas and China, इंडिया का नॉर्थ में अगर हम लोग बात करते हैं, तो Himalayas और China है, in the south the Indian Ocean and Sri Lanka, southern side में Indian Ocean और साथ ही Sri Lanka इस्थी थे, in the east the Bay of Bengal and Myanmar, तो इस्थ में अगर हम लोग बात करते हैं, तो Bay of Bengal और साथ में Myanmar, और in the west Dara, BNC and Pakistan, 6.01 में आप देख सकते हैं, तो इंडिया का जो लेंड एरिया है, उसको हम लोग अगर नॉर्थ साथ डियरेक्शन में देखते हैं, तो नॉर्थ में है कस्मिर, और साथ में है कन्या कुमारी, and in the east-west direction from Ornachal Pardish to Saurashtra, और east से लेके west तक अगर हम लोग जमिन देखते हैं, इंडिया का, तो east में है आपका Ornachal Pardish, और west में जो हम लोग का India का land area है, जो last land area है, उसका नाम है Saurashtra, तो कस्मिर से लेके कन्या कुमारी, और अगर east-west direction को देखते हैं, तो Ornachal से लेके S तो यह जो है इंडिया का एक्स्टेंशन इसको आप लोग नोट डाउन कीजियेगा और आपका East-West Direction में कौन सा एरिया है मैंने पेले बोला East में है आपका अड़ना चल पर दिश और West में सोरास्ट और North-South का अगर बात करते हैं तो कस्मीर से लेगे करनिया कुमारी तक इंडिया फैला हुआ है साथ East-West Direction में कौन कौन से country है या फिर कौन कौन से ocean है उसको भी आप लोग याद रखियेगा और उसी लाइन ने क्या क्या है इंडिया को North India और South India में डिवाइड किया है अगर हम लोग Southern पार्ट का बात करते हैं तो Bay of Bengal है East में और Arabian Sea है West में तो इस लाइन को आप लोग याद रखियेगा कि इंडिया का जो North-South extension है यानि कि North से लेके South तक तो North में क्या है North में है आपका कस्मीर और South में क्या है कन्यकुमारी तो कस्मीर से लेके अगर हम लोग कन्यकुमारी तक का बात करते हैं तो उसका लेंद है 3214 किलोमेटर और East-West extension यानि कि East में है और नचल प्रदेश वेस्ट में है तो उसका जो लेंद है वह है 2933 किलोमेटर तो East-West extension प्लस North-South extension आपको याद रखना होगा इसमें बहुत सारे पोर्ट्स भी स्थीत है Like the coast lines, the country has also land frontiers with its neighboring countries और जिस तरह से हमने coast line पड़ा उसी तरह का land boundaries भी इंडिया का तो हो गई तो उसका जो land है जो की border line है, land boundary है इंडिया शेयर करता है पाकिस्तान के साथ में वेस्ट में, चाइना, नेपाल, भुटान नौर्थ में फिर चाइना on East and Myanmar and Bangladesh on Southeast तो इंडिया का जो इंडिया अपना जो land boundary शेयर करता है या फिर इंडिया का जो land border से, land boundary है उसका length है 15,200 km तो इंडिया का जो coast line है, वो है 6,100 km जबकि इंडिया का land boundary है 15,200 km इसको याद रखेगा, 6,100 है आपका coast line जबकि लेन boundary है 15,200 km ये दोनों पॉइंट को याद रखेगा क्योंकि maximum time ये पूछे गए है इंडिया is a vast country, in size it ranks 7th among the countries of the world जैसे कि हम जानते कि इंडिया एक बड़ा देश है अगर हम लोग size का बात करते हैं तो इंडिया 7th rank आता है दुनिया भर में on the basis of size इस country is 13 times larger than United Kingdom और इंडिया 13 times बड़ा है किस से? United Kingdom से और 4 times बड़ा है जापान से its total geographical area is 32,87,263 square kilometer the country covers 2.2% of the total area of the world तो world का जितना भी area है उसका 2.2% कहां परें इंडिया में निकि इंडिया का जो area है और दुनिया भर का कितना percent है शिर्फ 2.2% इंडिया is also called a subcontinent in view of its vast size and extension इंडिया को एक subcontinent भी कहा जाता है क्योंकि इसका जो area है उसके चलते it is a large democratic country with 28 states and 7 union territories तो इंडिया एक बहुत ही बड़ा देश है जहां पर 28 states और 7 union territories यहां पर बताए गए लेकिन अभी फिलाल यह data change हुआ है आप लोग कमेंट करके बताएगा कि अभी presently कितनी इस्टेट और कितनी union territories हैं